डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आएं है एक स्टेट अफ दियार्ट डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्टरफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाइटेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. तेसला इमिजरिंग और डाइगनोस्टिक सेंटर. बाप की हत्या कर दी गई, माँ को इसलिए मार दिया गया, क्योंकि वह जाग गय थी और उसने हत्यारे बेटे से अपने पती को बचाने की कोशिश की थी. बेटे आरिया एंवे उसके दोस्त आदेते को गिरफतार कर लिया गया है. हत्यारों की जबानी पुलिस की कहानी जिसने भी सुनी वह आश्चरे चकित हो गया. साथ ही यह सवाल भी कौन गया कि अगर शराब की नशे में मार पीट जैसी हरकतों के लिए बेटे ने बाप को मौत के घाट उतार दिया, पिर उस मार की क्यों हत्या कर दी गई, जिसका दर्द वह बरदाश नहीं कर पा रहा था. आरोप यह है कि बाप प्रमोद मा से अक्सर मार पीट करता था, इसलिए आरेयन ने उसे मात की नेम सुला दिया. यहां हम बात कर रहे हैं, मेरेट के शासनेगर में मंगलवार को हुए दोरे हत्या कांड की, मारे गई लोगों में प्रिवोद, वे उसकी पतनी ममता करनवाल शामिल हैं. ममता BTS International School में शिक्षिखा थी, जबकि प्रमोद गाजबाद में लिपिक. बुरदाओं से बेटे आरेयन ने पड़ोसी दोस्त को यह कहते हुए घर बेजा कि मम्मी पापा पोन नहीं उठा रहे हैं, घर जाकर उनसे बात करा दो. पड़ उसी दोस्त ने शासनिगर सेक्टर चे, इस तो घर जाता देखा, तो दादा बेहोश, दादी आधी बेहोश, जबकि प्रमोद में ममता के रक्त रंजित शव बैड पर पड़े थे. पुलिस ने अंतिम संस्कार से लोटते हुए आरेयन को हिरासत में ले लिया था, कोश्टाश हुई, तो यह कहानी सामने आई, आरेयन गुरुगराम में कारे रथ है, इस बारे में स्स्पी रोहिसंग सजवान ने यह जानकारी दे, थाना नौचंदी की अंतरगत, एक दंपत्ती जो अपने दोमंजिला मकान है, उसमें उपर एक कमरा था, वहां पर निवा के उपर हत्या का मुकदमा पंजीपृत किया गया था, इस पूरे प्रक्रण में पूलिस के दोरा जो वेशना की गई, CCTV फोटेज एकत्र किये गए और अन्य चीजें की गई, उसके आधार पर जो मिर्तक हैं, उनका ही बेटा, जो आरेयन है, और उसका एक साथी आदित्य है इन दोनों का नाम इस हत्या में प्रकाश में आया है, और जो अभ्यूक्त हैं उनके द्वारा ये बताया गया है, कि उनका पहले इरादा था, वो केवल जो पिता है, उसको मारने का था, लेकिन क्योंकि उनकी जो माता हैं, वो उस दोरान हत्या के दोरान जग गई थी, इस इसे उनकी भी हत्या इन दोनों के दोरा कर दी गई, इस पूरे प्रकड में ये चीज निकल के आई है, कि शाम को 8 बजे के आसपास, जो मृतक का जो लड़का है, वो घर पे गया है, और उनको मैंगो शेक, तीन सदस्यों को मैंगो शेक पिलाया, जिससे कि वो उनको नींद जागी, केवल पिता जो है, पिता को उसने मैंगो शेक नहीं पलाया, उसमें नशीली दवाईयां उसके दौरा मिलाई गई थी, और रातरी को फिर साड़े ग्यारा बजे के आसपास, ये जो है वो घर पे आया है, और घर पे आकर इसने अपने पिता की हत्या किया, और उस पुलिस के दौरा बताया गया है कि जो उसका पिता है, वो अकसर शरापी कर अपने उनकी जो माता है, उनको आकर मारता पीड़ता था, जिससे घर में कल्या की सित्य उत्पन ने रहती थी, और इसके बाद घर में जो पुरा महवाला बहुत खराव रहता था, इस वजए से इसके दौरा ये हत्या अपने पिता की कारित करने का इसने सडियंत रजा, लेकिन उस दौरान फिर इसकी जो माता जो जग गई फिर उसकी हत्या भी नोंने कर दी, दोनों ये विक्तों को पुलिस के दौरा गिरिफतार किया गया है, अभी के लिए इतना ही देखते रहेए, पॉस्ट पाइट टीवी और हाँ अपने इस चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना न भूले, नमस्कार.